शिक्षा और संस्कृति की आवाज़ जानी पहचानी उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय आपके लिए लेकर आया है 91.2 एफएम पर Hello Haldwani. Hello Haldwani एक सामुदायिक रेडियो है। इस रेडियो को उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय संचालित करता है और इसे आप 91.2 मेगाहर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी पर सुन पाते हैं। इस रेडियो पर हम एक तरफ़ समुदाय और समाज से जुड़े हुए मुद्दे आपके सामने लेकर आते रहते हैं तो वहीं विश्वविद्यालय से जुड़े हुए विद्यार्थियों के लिए भी कई तरह के कार्यक्रम हम लेकर आते रहते हैं। और कई बार हमारे पास समुदाय, समाज की समस्याएँ होती हैं, उनके सवाल होते हैं और उन सवालों के जवाब होते हैं तो कई बार उनकी अपनी मान्यताएँ होती हैं, उनके अपने विचार होते हैं, उनके अपने मेले महोत्सव होते हैं। तो ऐसे ही एक कार्यक्रम के साथ हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय के रसायन विज्ञान विभाग से डॉक्टर रुचि पांडे और इनके साथ हैं वानिकी एवं पर्यावरण विज्ञान विभाग से डॉक्टर बीना तिवारी फुलारा। और इनकी जो आज की बातचीत है वो रहने वाली है नंदा महोत्सव पर कि आखिर नंदा महोत्सव की शुरुआत उत्तराखंड में कैसे हुई और क्यों इस त्योहार को मनाया जाता है और क्या इसके पीछे का इतिहास है और इस त्योहार को कब मनाया जाता है, ये सारी जानकारी आपके लिए लेकर आ रही हैं। तो पेश है आपके लिए ये कार्यक्रम।
जय भोला जय भगवती नंदा नंदा तुझा कैलाश की जय जय भोला। नमस्कार दोस्तों, आप सुन रहे हैं 91.2 एफएम पर उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय के कम्युनिटी रेडियो Hello Haldwani. मैं doctor Beena Tiwari Fulara, assistant professor, department of forestry environment science. आज हम अपने विषय से थोड़ा अलग मुद्दे पर आपके पास हैं। जैसे कि आप सभी जानते हैं नंदा देवी महोत्सव चल रहा है और जिज्ञासावश हमने बहुत सारी चीजें खगाली और तो कुछ नंदा देवी महोत्सव हम सभी देख रहे हैं मनाया जा रहा है, लेकिन कई सारे कई सारे लोग ऐसे होंगे जिनको इसके बारे में कुछ जानकारियाँ नहीं होंगी। तो कुछ जानकारियाँ हमारे सामने आई। आज मैं डॉक्टर बीना फुलारा और मेरे साथ हैं डॉक्टर रुचि पांडे रसायन विज्ञान विभाग से। हम आपके साथ अपने विषय से थोड़ा सा हटकर आज आए हैं। नंदा देवी महोत्सव किस प्रकार मनाया जाता है, उसका इतिहास क्या है, उसके साथ किस तरह की कहानियाँ किंवदंतियाँ चली हुई हैं, उन सब के बारे में आपके साथ बात करने के लिए शुरू करते हैं नंदा देवी महोत्सव के विषय में। नंदा देवी का पवित्र धाम उत्तराखंड राज्य को माना जाता है। शायद ही कोई ऐसी पर्वत श्रृंखला होगी जिसका देशवासियों के साथ इतना जीवंत रिश्ता है। उत्तराखंड के लोगों के लिए नंदा देवी आराध्य देवी हैं, उनको बेटी और बहू के रूप में माना जाता है। नंदा देवी के नाम पर बहुत सारे मंदिर हैं। यहाँ पर अनेक नदियां, पर्वत श्रृंखला, पहाड़ माता नंदा के नाम पर हैं, जैसे नंदा देवी, नंदा कोट, नंदा भनार, नंदा घूंघट, नंदा घुंटी, नंदाकिनी, नंद प्रयाग, काफी सारे ऐसे नाम हैं जो शायद हमारी भी नज़रों के सामने नहीं आ पाए। ये नंदा देवी महोत्सव है। दोनों ही जगह पूरे सम्मान के साथ कुमाऊं और गढ़वाल के अनेक स्थानों पे ये मेले लगते हैं। माँ नंदा के मान सम्मान में उत्तराखंड के बहुत सारे क्षेत्रों में प्रतिवर्ष इन मेलों का आयोजन किया जाता है, जिनमें से मुख्य अल्मोड़ा में है, फिर नैनीताल, कोटमन्या, भवाली, बागेश्वर, रानीखेत, चंपावत, गढ़वाल आदि क्षेत्रों में मेला प्रतिवर्ष लगाया जाता है। चमोली के घाट ब्लॉक में स्थित कुरड़ गाँव को नंदा माता का मायका और थराली ब्लॉक में स्थित देवराड़ा को उनके ससुराल माना जाता है। जिस प्रकार आम क्षेत्र की बेटियाँ, पहाड़ी बेटियाँ हर वर्ष अपने ससुराल जाती हैं और मायके जाती हैं, ठीक उसी प्रकार से माना जाता है कि उसी संस्कृति का प्रतीक नंदा देवी भी प्रतिवर्ष छह माह के लिए अपने मायके और छह माह के लिए अपने ससुराल जाती हैं। तो क्या इस नंदा देवी महोत्सव का इतिहास रहा है? कब से इसको चलाया जाता है? मुख्यतः इसमें किन परंपराओं का निर्वहन किया जाता है? क्या इसके पीछे की कहानियाँ हैं? उनके बारे में जानते हैं डॉक्टर रुचि पांडे से।
नमस्कार दोस्तों, जैसे कि डॉक्टर बीना तिवारी फुलारा ने बताया कि नंदा देवी हमारी उत्तराखंड की पवित्र देवी में से मानी जाती हैं। तो और इस समय नंदा देवी महोत्सव चल रहा है और हर किसी महोत्सव के पीछे कुछ न कुछ किंवदंती है, कुछ कहानी, उसकी कुछ हिस्ट्री होती है, कुछ इतिहास होता है। तो नंदा देवी महोत्सव का भी एक छोटा सा इतिहास मैं आपको कुछ बताना चाहूँगी। उत्तराखंड में गढ़वाल के पवार राजाओं की भांति कुमाऊं के चंद राजाओं की कुल देवी भी नंदा देवी ही मानी जाती है। नंदा देवी का जो मेला है चंदवंत के शासक काल में अल्मोड़ा में मनाया जाता था। इसकी शुरुआत राजा बाज बहादुर चंद के शासक काल में हुई थी। इतिहास के मुताबिक सन 1670 में कुमाऊं के चंद शासक राजा बाज बहादुर चंद ने बाधाकोट किले से माँ नंदा देवी की स्वर्ण प्रतिमा लाए और उसे मल्ला महल, जो वर्तमान में कलेक्टर परिसर अल्मोड़ा में स्थापित है, में स्थापित किया। तब से माँ नंदा का कुल देवी के रूप में पूजन शुरू हुआ। सन 1690 में तत्कालीन राजा उद्योत चंद ने पर्वतीश्वर और उद्योत चंद्रेश्वर नाम के दो शिव मंदिर नंदा देवी मंदिर में अल्मोड़ा परिसर में बनाए। आज भी ये मंदिर उद्योत चंद्रेश्वर और पर्वतीश्वर के नाम से प्रचलित है। सन 1815 में ब्रिटिश हुकूमत के दौरान तत्कालीन कमिश्नर ट्रेल ने नंदा देवी की प्रतिमा को मल्ला महल से दीप चंद्रेश्वर मंदिर अल्मोड़ा में स्थापित कराया। तो पहले इसका जो स्थापना हुई थी मल्ला महल में हुई थी, बाद में इसको दीप चंद्रेश्वर ने अल्मोड़ा में स्थापित करा दिया। इन प्रचलित मान्यताओं के अलावा कुछ नई एक प्रचलित मान्यता यह भी है कि एक दिन कमिश्नर ट्रेल नंदा देवी चोटी की ओर जा रहे थे तो राह में अचानक उनकी आंख की रोशनी चली गई। लोगों की सलाह पर उन्होंने अल्मोड़ा में नंदा देवी का मंदिर बनवाकर वहां पर नंदा देवी की मूर्ति की स्थापना करवाई। स्थापना करवाई तो रहस्यमय ढंग से उनकी आंखों की रोशनी वापस आ गई। और ऐसा भी कहा जाता है कि राजा बहादुर प्रतापी थे। जब उनके पूर्वजों को गढ़वाल पर आक्रमण के दौरान सफलता नहीं मिली तो राजा बहादुर ने प्रण किया कि अगर उन्हें युद्ध में विजय मिलेगी तो वो नंदा देवी को अपनी इष्ट देवी के रूप में पूजा करेंगे। संभवतः यह मातृ शक्ति के प्रति आभार प्रदर्शन है, जिसकी कृपा से राजा बाज बहादुर चंद को युद्ध में विजय प्राप्त हुई और ये आज नंदा देवी हमारी आदि शक्ति देवी के रूप में उत्तराखंड में पूजी जाती है। हर किसी कहानी के बाद उसकी प्रचलित मान्यता लगातार कई वर्षों तक चलती रहती है। तो जैसे कि आप जान रहे हैं, इस समय उत्तराखंड में नंदा देवी, नंदा सुनंदा महोत्सव, नैनीताल, अल्मोड़ा, बागेश्वर, भवाली आदि स्थानों पर मनाया जा रहा है। तो उस महोत्सव की स्टार्टिंग प्रारंभ होने के पीछे हिस्ट्री तो मैंने आपको बता दी, लेकिन यह मेला प्रोसेस कैसे होती है, इसके बारे में अधिक जानकारी देंगी डॉक्टर बीना तिवारी फुलारा, जो ये बताएँगी कि उसकी लोक मान्यताएँ क्या है।
जैसा डॉक्टर रुचि ने बताया कि किस प्रकार से इसका जो इतिहास रहा है उसके बारे में तो माँ नंदा देवी महोत्सव मनाए जाने के पीछे बहुत सारी लोक मान्यताएँ एवं किंवदंतियाँ जुड़ी हुई हैं, जिसके अनुसार चंद्र राजा की दो बहनें माँ नंदा और सुनंदा देवी। एक दिन वो मंदिर जा रही थी, तभी उनके पीछे एक राक्षस भैंसे के रूप धारण करके उनके पीछे पड़ गया। तो दोनों बहनें भयभीत होकर उसके भागने लगी और भागते भागते वो एक कदली वृक्ष के पीछे छिप गई। कदली वृक्ष के पीछे जब वो छुपी तो कहीं से एक बकरी ने आकर उस कदली वृक्ष को खा लिया और उस राक्षस ने उन्हें देख लिया भैंसे से। तो वो जब बकरी उस पौधे को खा लेती है और वो फिर वहाँ से चली जाती है। अब दोनों बहनें नंदा और सुनंदा को भैंसे से बचने का कोई रास्ता नहीं सूझ रहा है तो भैंसा उन्हें खोजते खोजते वहाँ पर आकर के उन पर झपट पड़ता है और उनको मार डालता है। तो एक मान्यता ये है। दूसरी मान्यता के अनुसार माता उमा माता यानी पार्वती माता से जुड़ी हुई है। एक अन्य पौराणिक मान्यता के अनुसार दक्ष प्रजापति की, जैसे हम जानते हैं कि पार्वती माता या गौरा माता जिनको हम कहते हैं, वो दक्ष प्रजापति की पुत्री थी। उनका नाम उस रूप में उमा नाम था उनका। तो एक बार क्या हुआ कि उमा ने यज्ञ के बाद शिव जी को प्रसन्न किया और उन्होंने जिद कर ली कि मुझे उन्हीं से विवाह करना है। तो जब उमा का शिव जी के साथ विवाह हुआ, इस विवाह से दक्ष प्रजापति बिल्कुल भी खुश नहीं थे। वो शंकर भगवान जी को उतना मान सम्मान नहीं देते थे। विवाह तो उन्होंने अपनी पुत्री की जिद पे कर दिया, लेकिन उनको उतना मान सम्मान नहीं दिया जाता था। जब दक्ष प्रजापति ने एक बहुत बड़े विशाल यज्ञ का आयोजन किया और शिव जी को निमंत्रित ही नहीं किया गया, उमा को और शिव जी को, यानी गौरा माता को और शिव जी को निमंत्रण ही नहीं दिया गया, जिससे गौरा बहुत नाराज़ हो गई। उन्हें निमंत्रण तो नहीं दिया गया, साथ में शिव जी के यज्ञ का भाग भी नहीं रखा गया, जिससे उमा बहुत नाराज़ हुई और वो यज्ञ स्थल पर पहुँच गई। दक्ष प्रजापति द्वारा शिव जी के लिए अपमानजनक शब्द कहे गए, जिससे नाराज़ होकर, क्रोधित होकर उमा ने अपने आप को यज्ञ की कुंड में समर्पित कर दिया। जब इस घटना का पता शिवजी को चला तो वो वहाँ घटना स्थल पर आए और उन्होंने दक्ष प्रजापति, राजा दक्ष प्रजापति को दंड दिया। किंतु इतना ही काफ़ी नहीं था, सती उमा के जले हुए शरीर को देखकर उनमें वैराग्य की भावना उत्पन्न हो गई और वो उनके जले हुए शरीर को अपने कंधे पे रख के आकाश में इधर से उधर विचरण करने लगे। और इस तरह विचरण करने लगे, वो बहुत दुखी थे तो इस तरह से विचरण करने लगे तो उनको अपने कर्तव्य से विमुख होता हुआ देखकर भगवान विष्णु ने अपने चक्र से सती के शव को इक्यावन भागों में बांट दिया। और ये भाग सती के शरीर के जो अंग थे वो इधर उधर जाके धरती में, पृथ्वी में गिरने लगे और जहाँ जहाँ ये भाग गिरे वहाँ पर शक्ति पीठों की स्थापना हुई, यानी इक्यावन शक्ति पीठों की स्थापना हुई। इसी क्रम में जो नैनीताल में जहाँ पर सती माता के नयन गिरे, उसको नैना देवी नाम से जाना गया। आज भी हम उसको नैना देवी कहते हैं। वो नैना देवी इसलिए कहते हैं क्योंकि सती माता के नेत्र वहाँ पर गिरे थे। अन्य कुछ कथाएँ जो कहती हैं, वो कहती हैं कि जो माँ नंदा है, वो कत्यूरी राजाओं की कुल देवी हैं। जब नंदा देवी की बात करें तो नंदा देवी माता की जो है दो बहनें हैं, नंदा और सुनंदा। सुनंदा माता को एक क्रोधित रूप में जाना जाता है। इनके एक भाई हैं जिनको लाटू देवता, जब हम नंदा देवी महोत्सव की बात करते हैं तो हम इन तीनों के बिना ये महोत्सव बिल्कुल अधूरा है। अब लाटू देवता कौन थे? उत्तराखंड की जो अनन्य देवी हैं, यानी माता नंदा, उनके भाई के रूप में उनको जाना जाता है। जब माँ नंदा के पूजन किया जाता है, उसमें अनुष्ठान जब होते हैं तो लाटू देवता की भी पूजा का विधान है, यानी उनकी भी पूजा की जाती है। लाटू देवता नंदा देवी के, नंदा माता के भाई और मार्गदर्शक थे। जब राक्षसों के साथ युद्ध हुआ तो लाटू देवता ने ही उनका नेतृत्व किया। एक बार नंदा को वाण पहुँचते, वाण एक गाँव का नाम है, जो हमारे गढ़वाल मंडल में है, जब वो वहाँ पहुँची तो उनको रात हो गई और उन्हें वहीं रुकने का फैसला किया। नंदा ने लाटू को एक बुढ़िया के घर पर रुकने को कहा और रात को लाटू द्वारा पानी मांगने पर जब बुढ़िया अम्मा ने कहा कि आप खुद ले लो तो वो एक मटके में एक में शराब भरी हुई थी और एक में पानी भरा हुआ था। लाटू देवता को पता नहीं था कि इसमें शराब है तो वो गलती से उन्होंने शराब पी ली और नशे की वजह से वो गिर गए और उनकी जीभ कट गई और वे गूँगे हो गए। नंदा से उनकी हालत देखी नहीं गई और तो उन्होंने जब उनको एक कष्ट उन्होंने देखा तो उन्होंने कहा कि अब तुम यहीं पर आराम करो और आपका जो है तुम्हारी जगह तुम्हारा एक चिन्ह मेरी अगवानी करेगा और तुम यहीं पर रुक करके अपना यहीं रुको और आराम करो। लेकिन उन्होंने उनसे वादा किया कि जब भी मैं इस जगह से गुजरूँगी तुमसे मिले बिना, तुमसे भेंट किए बिना आगे नहीं जाया करूँगी। तो इसी वजह से लाटू देवता के जो कपाट हैं वो पूरे वर्ष बंद रहते हैं, केवल एक दिन वैशाख पूर्णिमा के दिन ही खुलते हैं। और जो स्थानीय लोग हैं उनका मानना है कि लाटू देवता के मंदिर में जो पुजारी हैं वो आँखों पर पट्टी बाँध के पूजा करते हैं, क्योंकि लाटू देवता को आ, माना जाता है कि एक विशाल नाग के रूप में वहाँ पर विराजमान है। तो नाग जहाँ पर है वहाँ पर नागमणि भी होती है। तो एक जो हमारी लोक मान्यता है वो ये कहती है कि क्योंकि जो पुजारी हैं उनको पट्टी बाँध के इसलिए जाया जाता है क्योंकि अगर कभी वो नागमणि के तेज के आगे वो दृष्टिहीन हो जाएँगे, इसलिए उनको हमेशा ही आँख पर पट्टी बाँध कर जाया जाता है। तो ये कुछ किंवदंतियाँ थी जो हमारी नंदा देवी महोत्सव से जुड़ी हुई थी। नंदा देवी महोत्सव आप जानते हैं कि प्रतिवर्ष जो है मनाया जाता है और 12 साल में नंदा राजजात यात्रा जो बहुत मुख्य आपकी यात्रा है उत्तराखंड का एक बहुत ही प्रमुख पर्व है, हर 12 साल में इसको मनाया जाता है। पिछली नंदा राजजात यात्रा 2012 में हुई थी और अब ये 2023 में होगी। तो ये कुछ किंवदंतियाँ थी जिनके बारे में हम बात कर रहे थे। आगे बात करते हैं किस प्रकार इसकी पूजा अर्चना की जाती है, किस प्रकार नंदा देवी महोत्सव की शुरुआत होती है, तो इसके बारे में बात करेंगे डॉक्टर पांडे से।
जैसे कि बीना मैम ने बताया अभी कि इनके किसी महोत्सव के पीछे कुछ ना कुछ किंवदंतियाँ होती हैं। जैसे बीना जी ने बोला कि क्या क्या किंवदंतियाँ नंदा देवी महोत्सव के लिए मानी गई हैं, लेकिन हर किसी त्योहार को बनाने के पीछे उनका एक दिन निश्चित होता है। तो वैसे ही नंदा देवी जो महोत्सव है या नंदा देवी मेला है, वो प्रतिवर्ष भाद्रपद शुक्ल पक्ष में मनाया जाता है। प्रतिवर्ष भाद्रपद शुक्ल पक्ष आयोजित होने वाली नंदा देवी मेला समृद्ध सांस्कृतिक परंपरा की हमें याद दिलाता है। पंचमी तिथि को जागर के माध्यम से माँ नंदा-सुनन्दा का आह्वान किया जाता है। इसी दिन गणेश पूजा का कार्य संपन्न किया जाता है और गणेश पूजा के द्वारा निर्विघ्न संपन्न होने की कामना की जाती है। पंचमी तिथि से प्रारंभ मेले के अवसर पर दो भव्य देवी प्रतिमाएँ बनाई जाती हैं। पंचमी की रात्रि से ही जागर की प्रारंभ होता है। ये जो प्रतिमाएँ हैं मुख्य रूप से कदली या केदाल स्तंभ से निर्मित की जाती हैं और नंदा की प्रतिमा का स्वरूप उत्तराखंड की सबसे ऊँची चोटी नंदा देवी के सदृश से बनाया जाता है। तो नंदा देवी महोत्सव बनाने के लिए एक दिन निश्चित है, जैसा कि मैंने बोला शुक्ल पक्ष। स्कंद पुराण के मानस खंड में बताया गया है कि नंदा पर्वत के शीर्ष पर नंदा देवी का वास माना गया है। जैसे कि नंदा देवी महोत्सव चल रहा है इस समय, हर किसी को इसके बारे में सही जानकारी सुनिश्चित नहीं है कि अल्मोड़ा या नैनीताल में नंदा देवी महोत्सव को कितने साल हो गए हैं, क्योंकि अलग अलग किंवदंतियाँ हैं, अलग अलग सन निश्चित किए गए हैं। लगभग लगभग ऐसा माना जाता है कि अल्मोड़ा नंदा देवी परिसर में इस मेले को लगभग 206 साल पूरे हो चुके हैं। लगभग कह सकते हैं हम, सही एक्यूरेट जानकारी तो किसी को नहीं है, क्योंकि अभी आपको मैं कहानी में मैंने आपको बताया कि ये नंदा देवी बाहर से लाके स्थापित की गई थी, तो 206 साल लगभग पूरे हो चुके हैं। अल्मोड़ा की तरह नंदा देवी नैनीताल में भी मेला होता है, तो नंदा देवी मेला की जो आस्था के साथ, विश्वास के साथ जो मनाया जाता है, तो ऐसा माना जाता है कि अल्मोड़ा की तरह नैनीताल में भी नंदा देवी का मेला आस्था और विश्वास के साथ मनाया जाता है। और ऐसा माना जाता है कि अल्मोड़ा से जाकर लोगों ने नैनीताल में इस मेले की शुरुआत करी। 1918 या 19 में स्थानीय लोगों के अनुसार लगभग कह सकते हो कि 120 साल पहले इस त्योहार को नैनीताल में जातीय पर्व के रूप में मनाया जाने लगा और मेले को सुचारू रूप से संचालित करने के लिए श्री राम सेवक सभा द्वारा 1938 में अपने हाथों के द्वारा व्यवस्था ली गई। तो वर्तमान में ये कह सकते हो कि इस संस्था के पास ये पूरी व्यवस्था का सारा कार्य सुनिश्चित है। षष्ठी के दिन गोधुली बेला में केले के पेड़ों का चयन विशेष प्रक्रिया और विधि विधान के साथ वे लोग करते हैं और सृष्टि के दिन ही पुजारी गोधुली के समान चंदन, अक्षत, पूजा का सामान तथा लाल श्वेत वस्त्र लेकर केले के झुरमुटों के पास जाता है। धूप दीप जलाकर पूजा के बाद अक्षत मुट्ठी में लेकर कदली स्तंभ की ओर फेंके जाते हैं। जो स्तंभ पहले हिलता है, उसी से नंदा देवी बनाई जाती है। दूसरा जो स्तंभ हिलता है, उससे सुनंदा तथा तीसरे से देवी शक्ति के हाथ पैर बनाए जाते हैं। पूजा के अवसर पर नंदा का आह्वान सम हिसाब सुर मर्दिनीस के रूप में किया जाता है। षष्ठी के दिन झुंड के स्तंभों को काट कर लाया जाता है। इसी दिन कदली स्तंभों की पहली चंदवंशी कुंवर या उनकी प्रतिनिधि पूजन करते हैं, क्योंकि चंदवंशी मुख्य रूप से लाए थे, इसलिए सबसे पहले पूजा वही लोग करते हैं। उसके पश्चात मंदिर के अंदर प्रतिमाओं का निर्माण होता है और चयनित किए गए कदली स्तंभों के पूजा अर्चना के पश्चात मेले की गतिविधियाँ प्रारंभ हो जाती है। स्थानीय शिल्प अपनी प्रतिभा और प्रज्ञा से परंपरा अनुसार नंदा मुखाकृति निर्मित करते हैं। मुखाकृतियों की आंगिक श्रृंगार आभूषण से अलंकृत करने के पश्चात उसका पूजन किया जाता है और मध्य रात्रि में इन प्रतिमाओं की प्राण प्रतिष्ठा व अन्य विधियाँ पूजा संपन्न की जाती है। मेला होने के साथ साथ ऐसा नहीं है कि खाली मेला ही होता है। मेले के अवसर पर कुमाऊं की लोक कथाओं को लय देकर गाने वाली प्रथा, जिसे हम जागर कहते हैं, जागर प्रथा भी की जाती है। मेला अधिक तीन दिन या उससे अधिक भी चलता है और इस दौरान लोक नृत्य, टोलिया, नंदा देवी मंदिर प्रांगण में आसन जमा के बैठते हैं। झोड़े, छपेली, छोलिया, हुड़के की थाप पर सम्मोहन किया जाता है। मेले का मुख्य आकर्षण परंपरागत गायकी में प्रश्नोत्तर करने वाले गायक हैं, जिसे हम बैरिये के नाम से जानते हैं। तो ये कुछ नंदा देवी महोत्सव और नंदा देवी से जुड़ी हुई लोक कथाएँ, उससे जुड़ी हुई प्राचीन परंपराएँ और उसको सुनिश्चित किए जाने के दिन के संबंध में कुछ छोटी सी जानकारी हमने जुटाई थी, जो आपके सामने आज हमने प्रस्तुत करी। उत्तराखंड का नंदा देवी महोत्सव संस्कृति को जीवंत करने वाला एक विशेष पर्व है, जो हमें अपनी लोक संस्कृति से जोड़ता है और उसके प्रति सम्मान को प्रदर्शित करता है। आशा करती हूँ आप लोगों को ये जानकारी कुछ पसंद आई होगी। धन्यवाद।